नमस्कार मित्रो मैं बलराम किशान और यह वीडियो जो आप देख रहा हैं यह 36 गड़ से हैं हमारे मित्र हैं उन्होंने भेजा है मोहित शर्मा जी ने आज तारिक है 6-5-2020 प्रकृति अपना कमाल दिखा रही है कुछ शंतुलन बना रही है लेकिन उनमें हम जैसे मित्र तकलिब में आ जाते हैं भयानक बाउंडर आया होगा सारा केला एकदम हाथ में आया हुआ माल खतम हो गया है मोहित भया प्रकृतिक आबदा हमारे हाथ में नहीं है लेकिन हां किशान पाठशाला का प्रतिनिधी में बलराम किशान पूरे भारत को आपकी यह फिल्ड देखकर और एक बार आज रिपीट करता हूं चोपडा के काफी किशान जुड़े हैं बुरानपूर के काफी किशा किशानों को बोलना चाहता हूं जिनके भी आंदी तूफान में डेमेज हुए हैं वह किशान पाठशाला से संपर कीजिए अभी आपके साथ में कंदे से कंदा मिलाकर हम खड़े हैं और इसकी अगली क्राप बीना खर्चे में लेकर के आएंगे नया रटुन पीलबाग टेडा नहीं हुआ है पूरा टूट गया है तो फल तो आने से रहा लेकिन सर्मा जी सही जगे आपने वीडियो भेजा है मैं बलराम किशान पूरे भारत को बोलना चाहता हूं जिनके भी आंदी तूफान में प्लाट नश्ट हुए हैं अपने फिल्ड की पूरी प्रोग्र की अगली नई फसल हमारी संस्ता तरप से निश्वल्क होगी बी एफस बैलेंश फर्टिगेशन साफ्ट्वेयर पूरे भारत में एक मातर भी किशान इश्माट फार्मिंग रन कर रहा है जिसके तहत हमने कुछ केटेग्री बनाई है एक केटेग्री है जिनके उपर एक एक मैंने जो अभी और पहले भी हमारे पूरे भारत को प्रोटेक्ट करके रखे हैं और तीस चोथी केटेग्री है जो मित्रों के प्लॉट आंदी तुफान से गिर गये हैं इन चारों केटेग्री को हम निश्वल को गाइड करेंगे कोई चार्जस नहीं लेंगे आपकी अगल ब्रदर ये जो शमश्या है यह आपकी नहीं है इवन आपके साथ हम भी है किशान पाटशाला भी चाहती है कि किसी भी मित्र का कुई भी प्लॉट डेमेज नहों खराब नहों अब खराब हो गया है तो उसे कम खर्च या बीना खर्च में कैसे ठीक करें सभी मित्रों को मैं एक चीज बतला दूँ इस situation में आज आप अगर खेत की सफाई भी कर रहे हो तो सफाई करने में भी कम से कम 20,000 रुपे प्रती एकड़ का खर्चा आना है 20,000 रुपे प्रती एकड़ का और मेरा 100 राइटिंग में दावा है कि 20,000 में हम आपकी नई फसल को ले लेंगे 20 रुपे पोदे में 15 रुपे पोदे में कैसे ले लेंगे छोटा सा काम करना है अभी जो ये तूट गये हैं अभी उनको उठा के बाहर नहीं करना है जो भी आपकी लाइन से लाइन की दूरी थी आपकी लाइन से लाइन की जो भी दूरी थी उसको आपको क्या करना है जैसे ये लाइने हैं आपकी इन लाइनों को एक लाइन में इसका कचरा और इसका कचरा एक लाइन में डाल देना है सारा जो जहां से तूट गया है उसको काट करके जैसे यह ओधा उपर गया और टूट गया है तो यहां से काट दीजिए एक लाइन में सारा खर्पतवा और कच्रा यह जो केले का है यह डाल दीजिए फिर इस लाइन का और इस लाइन का इस लाइन में डाल दीजिए इस लाइन का और इस लाइन का इस लाइन में डाल दीजि कितने पर्षेंट गया है पर्षेंटेज मुझे बतलाना है मैं BFS का फार्म भेज रहा हूँ फार्म भरके 100 आप आगे बढ़िए आज की तारिक से कोई चार्जेस नहीं रहेगा वी किशा निश्माड फार्मिंग आपको निशुलक गाइड गरेगा सबसे पहला काम एक पट्टे में जो भी बायमास बोडी वो डाल दो दूसरा अब यह जो पट्टे में आपने बायमास बोडी को जो डाला है एक पट्टे में कच्रा डाला है एक पट्टा खाली रखा है यह जो आपका बेड बनावा मुझे दिख रहा था तीकुना बेड है इस तरह से हर एक नाली में बेड है आपका तो पोधा जहां है उसके अंदर की साइड ड्रिप रखना है यह बात समझने लायक है मतलब जिस तरफ कच्रा भरोगे कच्रे के ऊपर ड्रिप चाहिए और पोधा तो उसी लाइन में अभी जो कड़ गया है आपका पोधा उधारन के लिए यह जो पोधा था यह कड़ गया कच्रा इधर है तो ड्रिप आपकी इधर होनी चाहिए यह ड्रिप इधर होनी चाहिए इसका पोदा बाहर एक काम इस तरह से मैनेज करना है दूसरा जो पूरा खेत कड गया है अभी उसके बेबी आएंगे ठीक है एक बार पहले सफ़ाई करो बेबी को हाथ नहीं लगाना है नए बच्चे जो है उनको हाथ नहीं लगाना टच नहीं करना है नए बच्चे जितने भी आएंगे अभी धुंडा रह जाएगा और इसके आसपास तीन चार पांच बच्चे आएंगे अभी आपको नेक्स्ट वीडियो मुझे बना के देना है जब यह प्लाट आपकी पूरी सफ़ाई करके सफ़ाई क्या करोगे काट काट के वहीं डालना है बहुत कम इजी मे उनके नीचे बच्चों की अवस्ता क्या है आगे मैं आपको 100 गाइडलाइन देता हूँ नाराज होने की जरूरत नहीं निरास होने की जरूरत नहीं हतास होने की जरूरत नहीं है किशान पाटशाला की पूरी कम्यूनिटी आपके साथ है सरमा जी चिंता ना करें मैं बलरा दवईल आकर लगाओगे उतने से कम पईसे में हम इस फसल को ले लेंगे रटून को और आशा करता हूँ यह जो अभी थी इस से अच्छी लेंगे तो इसमें आपका क्या होगा महिनत बचेगी निराशा बचेगी आपका मूड फ्रेस रहेगा जल्दी कटिंग आएगी दूस को भी खाएगा वह हंड्रेड रेशिड्यू फ्री खाएगा और हामफुल पेस्टिसाइज फर्टिलाइजर से रहीत फल खाएगा यह एक मोठी बात मैं आप सभी को बतला दूं कि यहां पर अगर हम इसे अभी नहीं काट रहे हैं और नहीं रिपेर कर रहे हैं तो फिर हमे की साब्दा से फसा है तो चवर्यानू 245 94245 38222 यह आफिस का नंबर है खेत का वीडियो बना के भेजिए और बीकिशा निश्माट फार्मिंग शे निशुल्क गाइडलाइन लीजिए हम आपसे एक रुपे का भी चार्जस नहीं लेंगे आप दस बार फोन कीजिए बात क आपका चेनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और जादा से जादा किसानों तक भेजिए क्योंकि प्रकृति इस साल हमारे पीछे लगी है प्रकृति के आगे हम जा नहीं पाएंगे लेकिन साथ में कैसे चलें उस पर हम कुछ काम कर रहे हैं 100 गाइडलाइन और हंड्रेट सक्सेस होंगे और अगली फसल जीरो बिजट में लेंगे सरमा जी बहुत अच्छा किया आपने यह वीडियो भेजा और भी किसानों को आपके वीडियो से हिमत आएगी और ज्यादा से ज्यादा ग्रूप में किशानों तक केला किशानों तक इसे शेयर करें और किशान पाटसाला चैनल पर जुणने की अपील करें ताकि हम किसान ही एक दूसरे की मदद कर सकेंगे और आगे बढ़ सकेंगे साथ में थेंक यू मैं बलराम किशान